नमस्ते दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका और एक नई वीडियो में। मेरा नाम है तेजस और आज हमारे पास है वन प्लस का Nord C E two Lite five G और ओप्पो का A ninety six four G. वैसे दोनों भी हैंडसेट की जो प्राइस है उन्नीस ट्रिपल नाइन से स्टार्ट हो जाती है। वन प्लस का अगर बैक साइड देखते हैं तो आपको ट्रिपल रियर कैमरा और फ्लैश लाइट का सेटअप इसके अंदर आपको मिल जाता है और नीचे जो है आपको वन प्लस की ब्रांडिंग भी आ जाती है इसमें। बॉडी स्ट्रक्चर जो ये प्लास्टिक टाइप में आ जाता है, थोड़ी से मेट फिनिश में दिया है इसका बॉडी स्ट्रक्चर। ओप्पो के अंदर आपको डुअल रियर कैमरा और फ्लैश लाइट का सेटअप दिया है और बॉडी स्ट्रक्चर इसके अंदर में भी आपको मेट फिनिश में आ जाता है, लेकिन बॉडी के अंदर थोड़ा सा कलर ग्रेडिंग का भी ऑप्शन इसके अंदर मिल जाता है। थोड़े बहुत कलर भी इसके अंदर चेंज हो जाते हैं और नीचे अगर देखेंगे तो आपको ओप्पो की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। दोनों हैंडसेट के इस साइड में अगर देखेंगे तो आपको पावर ऑन ऑफ की की और साइड फिंगरप्रिंट का ऑप्शन दिया है और अपोजिट साइड के अंदर आपको दिया है वॉल्यूम अप एंड डाउन की की और सिम स्लॉट का ऑप्शन। हैंडसेट के अगर नीचे की साइड में देखेंगे तो आपको stereo speaker, charging port, mic और 3.5 पॉइंट mm हेडफोन जैक देखने को मिल जाता है। वन प्लस के अंदर हाइब्रिड टेक्नोलॉजी का स्लॉट देखने को मिल जाता है, एक तो सिम और नहीं तो फिर आप एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, लेकिन ओप्पो के अंदर दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, जिसके अंदर आप वन टीबी तक के एक्सपेंडेबल भी कर सकते हैं। बैटरी कैपेसिटी की अगर बात करेंगे तो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम बैटरी मिल जाती है जो कि पाँच हज़ार एम एच की है और चार्जर भी दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको टाइप सी का दिया है, थर्टी थ्री वाट का सुपर हुक चार्जर जो कि सेम आ जाता है, ऐसा कुछ चेंज नहीं दिया है। कैमरे की अगर बात करेंगे तो वन प्लस के अंदर आपको चौंसठ मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, दो मेगापिक्सल का डेप्थ और दो मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा और ओप्पो के अंदर पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा दिया है, दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा इसके अंदर भी आपको देखने को मिल जाता है। और फ्रंट कैमरे जो दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम दिए है, जो कि 16 मेगापिक्सल के आ जाते हैं इसमें। दोनों भी हैंडसेट के अंदर सिर्फ एक चीज़ सेम देखने को मिल जाती है, जो कि है हैंडसेट का डिस्प्ले, जिसका डिस्प्ले आ जाता है 6.59 इंच का आईपीएस स्क्रीन के साथ में, जो कि पंच होल स्क्रीन दिया है। एस्पेक्ट रेशियो भी दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको ट्वेंटी टू नाइन का मिल जाता है। पिक्सल डेंसिटी की अगर बात करेंगे तो 401 की पीपीआई इसके अंदर आपको मिल जाता है, जो कि सेम आ जाता है। रिजोल्यूशन की अगर बात करेंगे तो one zero eight zero by two four one two pixel का रिजोल्यूशन भी इसके अंदर दिया है, जो कि आ जाता है फुल एच डी प्लस में। refresh rate जो है थोड़ा सा चेंज देखने को मिल जाता है दोनों भी हैंडसेट के अंदर में। वन प्लस के अंदर आपको 120 हर्ट्ज का refresh rate दिया है और 96 के अंदर 19 हर्ट्ज का। आउटडोर की अगर बात करेंगे तो आउटडोर के अंदर डिस्प्ले ब्राइटनेस लेवल काफ़ी अच्छी मिल जाती है दोनों भी हैंडसेट के अंदर में। और टच क्वालिटी की अगर बात करेंगे तो लगभग सेम टच क्वालिटी आ जाती है, इतना ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं मिलता है दोनों भी हैंडसेट के अंदर में। परफॉर्मेंस की अगर बात करेंगे तो ओप्पो के अंदर जो प्रोसेसर दिया है ये आ जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 680, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और इसकी क्लॉक स्पीड आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। फैब्रिकेशन इसके अंदर 6 नैनोमीटर का आ जाता है और ग्राफिक्स इसके अंदर आपको एड्रेनो 610 का मिल जाता है। 96 जो ये 4G processor provide करता है और वन प्लस के अंदर जो प्रोसेसर दिया है ये 5G आ जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 695 का।
2.2 गीगाहर्ट्ज़ के क्लॉक स्पीड के साथ में। फैब्रिकेशन इसके अंदर आपको 6 नैनोमीटर का दिया है और ग्राफिक्स आ जाता है एड्रेनो 619 का। एंड्रॉइड वर्जन की अगर बात करेंगे तो वन प्लस के अंदर आपको एंड्रॉइड टेल का सपोर्ट मिल जाता है और 96 के अंदर एंड्रॉइड 11 का। रैम एक्सपेंशन का जो ऑप्शन है ये दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको मिल जाएगा। फाइव जीबी तक के रैम एक्सपेंशन भी कर सकते हैं और इसी के साथ ही रैम टाइप भी इसके अंदर आपको L P D D R four X का मिल जाता है। सिक्योरिटी के हिसाब से साइड फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस अनलॉक पैटर्न पिन के ऑप्शन दिए है। कैमरे के अंदर जो है आपको वन प्लस के अंदर डुअल व्यू रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिया है, वही ओप्पो के अंदर आपको नहीं मिलता है। जूमिंग की अगर बात करेंगे तो वन प्लस के अंदर आपको सिक्स एक्स तक डिजिटल जूम का ऑप्शन दिया है और ओप्पो के अंदर टेन एक्स तक के, जो कि जूमिंग के अंदर थोड़ा सा ओप्पो बेटर आ जाता है। कैमरे की अगर बात करेंगे तो लगभग दोनों भी हैंडसेट के अंदर सिमिलर फोटो देखने को मिल जाते हैं। बैक कैमरे के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस देख सकते हैं, जो कि वन प्लस के अंदर जो है थोड़ा सा डार्क ज़्यादा देखने को मिल जाता है। फर्स्ट वाला जो फोटो है ये ओप्पो का है और सेकंड वाला जो है ये वन प्लस का है। फ्रंट कैमरे की अगर बात करेंगे तो फ्रंट कैमरे के अंदर ओप्पो का जो इमेजेस है वो काफ़ी बेटर देखने को मिल जाता है। थोड़े से ज़्यादा डिटेलिंग देख सकते हैं आप फ्रंट कैमरे के अंदर में, ओप्पो के अंदर में। तो इमेजेस क्वालिटी तो लगभग सिमिलर आ जाती है दोनों भी हैंडसेट के अंदर, इतना कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिया है। इसी के साथ ही स्लो मोशन भी आपको दोनों भी हैंडसेट के अंदर मिल जाएंगे। Portrait mode, panorama, time lapse ऐसे ऑप्शन भी आपको कैमरे के अंदर सेम आ जाते हैं दोनों भी हैंडसेट के अंदर में। हैंडसेट के अगर वेट की बात करेंगे तो वन प्लस का वेट एक सौ पंचानवे ग्राम का दिया है और इसकी जो थिकनेस है 8.5 mm की आपको मिल जाती है और ओप्पो का जो वेट है एक सौ इक्यानवे ग्राम दिया है और 8.4 mm की थिकनेस इसके अंदर आपको मिल जाती है। अभी आपके ऊपर है, अगर आपको फाइव जी हैंडसेट होना बीस हज़ार की रेंज में तो वन प्लस का भी हैंडसेट काफ़ी अच्छा आ जाता है, लेकिन इसके अंदर आपको सिर्फ रैम जो है सिक्स जी बी की मिल जाती है। अगर आपको रैम ज़्यादा होना तो ओप्पो का भी हैंडसेट बेटर आ जाता है, क्योंकि इसके अंदर में आपको रैम एट जी बी की मिल जाती है बीस हज़ार रुपये के अंदर में ही। अगर रैम ज़्यादा नहीं होना तो वन प्लस का हैंडसेट भी काफ़ी बेटर आ जाता है, जो कि ये फाइव जी हैंडसेट आ जाता है। ओवरऑल अगर फ्यूचर देखेंगे तो लगभग दोनों भी हैंडसेट के अंदर आपको सेम कॉन्फ़िगरेशन आ जाते हैं, बैटरी से लेके चार्जर तक के। ऐसे मोबाइल Comparison के लिए और मोबाइल Unboxing के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक के पहुंचे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.